आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ शुभांगी। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस की ओर। आप पप्पू है, पप्पू ही रहेंगे और देश का मनोरंजन करते रहेंगे-ललन सिंह। रक्षा क्षेत्र के लिए कैसा रहा बजट, पिछली बार के मुकाबले क्या रहा अंतर? कौन है झारखंड में सत्तारूढ़ गठबंधन के फकीराना अंदाज वाले नए नेता? आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। आप पप्पू है, पप्पू ही रहेंगे और देश का मनोरंजन करते रहेंगे-ललन सिंह। जनता दल यूनाइटेड के नेता और लोकसभा सांसद राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह ने बुधवार को कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर तीखा हमला बोला, जिनकी भारत जोड़ो यात्रा बिहार से गुजरी। सिंह ने गांधी पर बिहार में हुई जाति आधारित जनगणना पर झूठ बोलने का आरोप लगाते हुए उन्हें पप्पू कहा। जी हां, गांधी पर यह हमला जद यू प्रमुख और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा महागठबंधन को छोड़ने और भाजपा के नेतृत्व वाले राजग में शामिल होने के तीन दिन बाद आया है, जिसमें महत्वपूर्ण लोकसभा चुनाव से पहले नवगठित इंडिया गुट को झटका दिया है। अपना हमला जारी रखते हुए ललन सिंह ने कहा कि देश की राजनीति में कुछ पाने के लिए असत्य कथन का सहारा मत लीजिए। यही कारण है कि आपकी कांग्रेस पार्टी दिनों दिन सिकुड़ती जा रही है। अगर असत्य का सहारा लीजिएगा तो प्रधानमंत्री बनने का आपका सपना कभी पूरा नहीं हो सकता। उसके साथ ही उन्होंने एक बात और कही, आप पप्पू है, पप्पू ही रहेंगे और अपने चुटकुले बाजी से देश का मनोरंजन करते रहेंगे। इससे पहले राहुल गांधी ने जातीय जनगणना को लेकर क्रेडिट लेने की कोशिश की थी। इसी पर नीतीश कुमार ने राहुल गांधी पर पलटवार किया। नीतीश ने कहा कि क्या वो भूल गए कि जातीय जनगणना कब हुई थी? मैंने इसे नौ पार्टियों की मौजूदगी में आयोजित किया था। उन्होंने कहा कि 2019-20 में विधानसभा से लेकर सार्वजनिक बैठकों तक हर जगह जाति जनगणना कराने की बात करूंगा। जी हाँ, वो फर्जी क्रेडिट ले रहा है, मैं क्या कर सकता हूँ, जाने भी दो। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। रक्षा क्षेत्र के लिए कैसा रहा बजट, पिछली बार के मुकाबले क्या रहा अंतर? वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने गुरुवार को अंतरिम बजट 2024 पेश किया। इस बजट में केंद्र सरकार ने रक्षा क्षेत्र के लिए कई बड़े कदम उठाए हैं और ग्यारह दशमलव एक फीसदी बढ़ाया है। मोदी सरकार कुल बजट का आठ प्रतिशत हिस्सा रक्षा क्षेत्र में खर्च करेगी। इस बार बजट में सरकार ने रक्षा क्षेत्र के लिए छह दशमलव दो लाख करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। पिछले डिफेंस बजट की तुलना में यह राशि शून्य दशमलव सत्ताईस लाख करोड़ रुपए ज्यादा है। बता दें कि पिछले बजट में सरकार ने रक्षा क्षेत्र को पाँच दशमलव उनचालीस लाख करोड़ रुपए दिए थे। हथियार खरीद लो एक दशमलव बासठ लाख करोड़। बजट में तीनों सेनाओं के वेतन के लिए इस बार दो दशमलव बयासी लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इसके अलावा हथियारों की खरीद करने के लिए एक दशमलव बासठ लाख करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। इसके अलावा पेंशन के लिए एक दशमलव इक्यालीस लाख करोड़ रुपए दिए गए हैं। पेंशन के लिए किसे मिला कितना पैसा, आइए जानते हैं पेंशन के लिए किसे कितना पैसा मिला है। देश के लिए इस बार सबसे ज्यादा आर्मी को एक दशमलव सत्ताईस लाख करोड़ रुपए दिए गए हैं। इसके बाद एयरफोर्स को एक दशमलव अड़तीस लाख करोड़ रुपए दिए गए और नौसेना को सतहत्तर दशमलव इकतीस करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। एयरफोर्स के रिटायर्ड सैनिकों के संख्या करीब 26 लाख है। हथियारों को लेकर आत्मनिर्भरता लक्ष्य, वित्त मंत्री ने कहा कि डिफेंस सेक्टर के लिए डीप टेक टेक्नोलॉजी को मजबूत किया जाएगा ताकि हथियारों के लिए देश आत्मनिर्भर बन सके। डीप टेक स्टार्टअप के जरिए मशीन लर्निंग, रोबोटिक्स व क्वांटम कंप्यूटिंग जैसे क्षेत्रों में रिसर्च की जाएगी। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। कौन है झारखंड में सत्तारूढ़ गठबंधन के फकीराना अंदाज वाले नए नेता? पैरों में चप्पल, ढीली शर्ट पैंट और सिर के बालों पर फैली सफेदी चंपई सोरेन की यह पहचान है। जी हाँ, वे सादगी से जीवन जीते रहे हैं। किसी को दिक्कत हुई हो तो उन्हें टैग कर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया, फिर चंद मिनटों में उसका समाधान। ये सब करते रहते हैं चंपई सोरेन। जी हाँ, वे झारखंड के नए मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। झारखंड के सत्ताधारी गठबंधन के विधायकों ने उन्हें अपना नेता चुना है। हेमंत सोरेन से प्रवर्तन निदेशालय ईडी की पूछताछ को लेकर ये संकेत लगे थे कि वो पद छोड़ सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट में मंगलवार से नई सीएम के तौर पर हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन के नाम की अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन बुधवार शाम नए नेता के तौर पर चंपई सोरेन का नाम सामने आया। बुधवार रात झारखंड की राजधानी रांची में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने मुलाकात के बाद कांग्रेस नेता को बताया कि हेमंत सोरेन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। हमारे गठबंधन ने चंपई सोरेन जी का नाम नेता के रूप में पेश किया है। तिरालीस विधायकों के हस्ताक्षर का पत्र हमने दिया है। हमारे पास सत्तालीस विधायकों का समर्थन है। राज्यपाल ने अभी शपथ ग्रहण के लिए समय नहीं दिया है। उन्होंने कहा कि पहले आपके पेपर को देख लेंगे, फिर आपको समय देंगे। जी हाँ, ये तो बराबर है ना। कौन है चंपई सोरेन? झारखंड मुक्ति मोर्चा के सदस्य वर्षीय नेता पार्टी प्रमुख शिबू सोरेन और उनके बेटे हेमंत सोरेन ने दोनों के विश्वसनीय रहे हैं। हेमंत सोरेन के मंत्रिमंडल में ये परिवहन और खाद्य एवं आपूर्ति विभाग का काम कर देख रहे थे। झारखंड राज्य गठन के आंदोलन में शिबू सोरेन के निकट सहयोगी रहे थे।
अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news T apps download करें। इंस्टा, हाइक, ट्विटर, कुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं। W W dot M N S news T dot com पर फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।